हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल success मंच में। आज मैं आप लोगों के सामने यूपीपीएससी और UPSC mains से रिलेटेड GS-1 का टॉपिक लेकर आई हूँ, जनरल स्टडी पेपर 1, जिसका पॉइंट नंबर 1 है। पॉइंट का टू द पॉइंट वहाँ पे सिलेबस में लिखा हुआ है हमारा, भारतीय संस्कृति के इतिहास में प्राचीन काल से आधुनिक काल तक के कला के प्रारूप। तो ये हम आज करेंगे। तो भारतीय वास्तुकला और मूर्तिकला और मृदभांड, इसमें हम ये टॉपिक आज करेंगे और इसका part-1 आज हम करने जा रहे हैं। लास्ट क्लास में मैंने आप लोगों को ओवरव्यू बताया था कि हम लोग इस टॉपिक में जो वास्तुकला और मूर्तिकला ऑलमोस्ट सेम है, तो इसके बारे में हमने लास्ट क्लास में देखा था कि हम पूरा ओवरऑल क्या इसमें करेंगे। तो आज उसकी पहली क्लास मैं शुरू करती हूँ। तो जो व्यूवर्स पहली बार देख रहे हैं मेरे चैनल को, प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मेरे चैनल पे अभी UPPSC mains, MPPSC mains और प्री से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस आने वाली हैं और ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोस हैं मेरी चैनल पे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, शुरू करते हैं आज का लेक्चर। तो हमने लास्ट क्लास में देखा था कि हम लोग करेंगे इसमें प्राचीन भारत में हड़प्पा काल, मौर्यकालीन कला, मौर्योत्तर काल, गुप्तकालीन कला, दक्षिण भारतीय कला। मध्यकालीन भारत में हम देखेंगे दिल्ली सल्तनत और मुगल काल, और आधुनिक भारत में देखेंगे इंडो गॉथिक शैली और नव रोमन शैली। तो ये हम पूरा टॉपिक करेंगे। बहुत ही लेंदी टॉपिक है क्योंकि एक एक एस्पेक्ट्स को यहाँ हमें कवर करना है, एक एक राजा को यहाँ कवर करना है हमें। तो चलिए पहले हम शुरू कर देते हैं वास्तुकला और मूर्तिकला होती क्या है और कहाँ से इसका उद्भव हुआ है। तो वास्तुकला जो होती है यानी आर्किटेक्चर शब्द, इसका जो लैटिन वर्ड है, ये शब्द लैटिन शब्द ट्रैक्टन, ट्रैक्टन से निकला है और इसका जो अर्थ होता है वो होता है निर्माता। निर्माता किसी चीज़ का निर्माण करने वाला या आ, मतलब बनाने वाला, उसे बिल्डर भी कहा जा सकता है। और ये जब आदि काल से मनुष्यों ने अपने लिए जब रहने के लिए बंदोबस्त किया, आश्रय बनाना शुरू किया, तो उस समय से इसका प्रारंभ शुरू हुआ वास्तुकला विज्ञान का। उसी समय से जब आदि मानव ने अपने लिए रहने का निर्माण शुरू किया, तब से ही इसको वास्तुकला का आरंभ माना जाता है। दूसरी ओर हम बात करें मूर्तिकला की, तो इसको स्कल्पचर भी कहते हैं और ये प्रोटो इंडियन यूरोपियन मूल के केल शब्द से लिया गया है, केल से, जिसका अर्थ होता है काटना या फाड़ना। जैसे कि मूर्तियों को बनाया जाता है वैसे ही इसी मूर्तिकला इसी शब्द से निकला हुआ है। और मूर्तियां जो होती हैं वो कला की बहुत ही छोटी और लघु रचनाएं होती हैं। ये या तो हस्त निर्मित होती हैं या उपकरणों के द्वारा, दोनों पहले हस्त निर्मित बनाई जाती थी, अब उपकरणों के द्वारा बनाई जाती हैं।
और इसमें अभियांत्रिकी मतलब इंजीनियरिंग का काम होता है, मापन की तुलना होती है और पूरा नाप जोख के इसमें कार्य किया जाता है मूर्तिकला में। तो ये है वास्तुकला और मूर्तिकला। तो हम यहाँ देख लेते हैं कि मूर्तिकला के फीचर्स क्या होते हैं, मूर्तिकला की विशेषताएँ क्या होती हैं। और अगर आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चन आता है कि वास्तुकला और मूर्तिकला के बीच अंतर बताइए तो भी आप यहाँ लिख सकते हैं, क्योंकि पहले मैं मूर्तिकला के बारे में बताऊंगी फिर मैं वास्तुकला के बारे में बताऊंगी, तो आप इसमें डिफरेंस कर सकते हो। और अगर अलग से विशेषताएं पूछने को आ गई तो आप ऐसे भी लिख सकते हो। तो ये जो मेरा कोर्स पूरा चल रहा है ओवरऑल एक एक पॉइंट को फोकस करते हुए चल रहा है, कोई भी एस्पेक्ट इसमें छूटा हुआ नहीं रहेगा। हाँ, लेंदी कोर्स ज़रूर हो जाएगा क्योंकि हम कोई भी टॉपिक इसमें छोड़ेंगे नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर ये जो मूर्ति कला होती है ये पुरातन सांस्कृतिक उपलब्धियों का प्रमुख संकेतन होता है। इसका मतलब ये होता है कि जो पुरानी जो हमें खुदाई में चीज़ें मिली हैं या जो भी स्कल्पचर पुराना जो मिला है उससे हमें पता चलता है कि पुरानी संस्कृतियाँ क्या थी, उस समय कैसी मूर्तियाँ बनाई जाती थी। तो मूर्तिकला संस्कृतियों की खोज में एक महत्वपूर्ण योगदान देती हैं। ये कला थ्री आयामी है। थ्री आयामी मतलब कि थ्री डायमेंशनल है। जो उभरी हुई चीज़ें होती हैं वो थ्री डायमेंशनल होती है। अगर हम पेपर पे कोई चीज़ बनाते हैं तो वो टू डायमेंशनल होती है, और अगर जैसे कोई बॉल हो गई या फिर कोई उभरी हुई चीज़ होती है वो थ्री डायमेंशनल होती है। तो मूर्तियाँ थ्री डायमेंशनल होती हैं। ये आम तौर पर एक प्रकार की सामग्री से ही बनाई जाती है। अगर मूर्तियाँ मिट्टी से बनाई जा रही हैं तो मिट्टी से बनाई जाती हैं, नॉर्मली सीमेंट से बनाई जा रही हैं सीमेंट से, लोहे से बनाई जा रही हैं तो उससे ऑलमोस्ट एक ही तरह की सामग्री का यूज़ होता है। कहीं-कहीं दो या तीन सामग्रियां उसमें मिक्स कर दी जाती हैं। आगे हम बात करते हैं रचनात्मकता और कल्पना से प्रेरित होकर बिना किसी खास माप के इसका निर्माण किया जाता है। मतलब कि दिमाग में इसकी कल्पना की जाती है और बहुत ज़्यादा पहले, अब तो नापा जोखा जाता भी है, पहले के ज़माने में इसमें बहुत ज़्यादा नाप जोख नहीं की जाती थी, नॉर्मल इसकी रचना कर दी जाती थी। इसकी संरचना का केवल बाहरी हिस्सा ही हमें दिखाई देता है। ऑब्वियसली आप लोगों को पता है, कोई भी मूर्ति देखेंगे आपको उसका बाहरी स्ट्रक्चर ही दिखाई देगा, अंदर आप नहीं देख पाएंगे। और अगर खोखली होगी तो उसे तोड़ के ही अंदर देखा जा सकता है। इसकी नक्काशी, मॉडलिंग या कास्टिंग द्वारा इसको निर्मित किया जाता है। इस पे नक्काशियाँ की जाती हैं, जैसे आपने अजंता एलोरा के मंदिर देखे होंगे और लाल किला, कुतुब मीनार, पुराना किला, ये सारे इस पे जो मूर्तियों का निर्माण हुआ है, इसमें जो ऊपर से उभेर उभारा गया है चीज़ें, उसमें नक्काशी ज़्यादातर की गई है। ये कठोर पदार्थ जैसे पत्थर, मृदु पदार्थ जैसे प्लास्टिक मटेरियल एवं प्रकाश आदि से बनाया जाता है। जैसे यहाँ पर नेपाली मल्ल वंश की चौदहवीं शताब्दी की बहुरंगी लकड़ी की मूर्तियाँ, तो बहुत सारी चीज़ें इसमें यूज़ करके इसे बनाया जाता है।
यह पत्थर या लकड़ी के एक टुकड़े से बना है। यहाँ पर ये चीज़ें, ये एक ही दो सामग्री दी हुई है और भी बहुत सारी चीज़ों से मूर्तियों का निर्माण किया जाता है। तो चलिए आगे देखते हैं, वास्तुकला के बारे में हम लोग देख लेते हैं। तो वास्तुकला जो होती है ये इसके फीचर्स भी हैं, विशेषताएँ भी हैं ये इसकी, और ये अगर दोनों में डिफरेंस करने को आ गया तो आप लिख सकते हैं। तो नॉर्मली वास्तुकला में एग्जाम्पल आप देना चाहेंगे तो आप जंतर मंतर का एग्जाम्पल दे सकते हो, लाल किला दिल्ली में अक्षरधाम जो है उसका एग्जाम्पल, जितनी भी बिल्डिंग्स हैं, ताजमहल, उन वो सब वास्तुकला का एक अद्भुत नमूना है। मूर्तिकला में आप नटराज की मूर्ति, नर्तकी की कांस्य मूर्ति और हड़प्पा में जो मूर्तियाँ निकली हैं वो सब बहुत सारी एग्जाम्पल्स आप दे सकते हो। एग्जाम्पल्स भी यहाँ आप लोग कोट कर सकते हो। तो वास्तुकला में ये कला दर्शन की एक शाखा है जो वास्तुकला के सौंदर्य मूल्य, इसके अर्थशास्त्र और सांस्कृतिक विकास के साथ संबंधित रखती है। यहाँ ये कहने का मतलब ये है कि वास्तुकला जो होती है वो देखने में भी सुंदर लगती है और उसका आर्थिक वैल्यू होती है, आर्थिक मूल्य होती है। मतलब कि जितनी उस समय की संस्कृति और अर्थव्यवस्था अमीर होगी उतना ही वास्तुकला उद्भव होगी, मतलब कि वहाँ की बिल्डिंगें बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरह से बनाई जाएँगी। तो वो अर्थशास्त्र, अर्थव्यवस्था को भी बताती हैं और संस्कृति के विकास को भी बताती हैं वास्तुकला, क्योंकि अलग-अलग जगह से संस्कृति खोजी गई है और तो वहाँ पे अलग-अलग हमें संस्कृति देखने को मिलती है। जैसे मौर्य काल की अलग संस्कृति है, वो वास्तुकला पे डिपेंड करती है, गुप्त काल की अलग है और आगे जो ब्रिटिश पीरियड आया उसकी वास्तुकला अलग है, तो वो संस्कृति के विकास को भी बताती है। ये किसी स्थान को मानव के लिए वास योग्य बनाने की कला है, मतलब कि ये रहने के योग्य बनाने की कला है। जैसे कि आ, लाल किले में पहले बादशाह रहते थे तो उनके, उन लोगों को रहने के लिए ये बहुत यूज़ होती थी। ऐसे ही वास युग करने योग्य कला है, उसको डिज़ाइन की जाती है। ये भवनों के डिज़ाइन और निर्माण को संदर्भित करता है, मतलब कि भवन का डिज़ाइन कैसे बनाना है, उसका निर्माण कैसे करना है, एक मंजिला बनाना है, दो मंजिला बनाना है, कमरे किधर होंगे, ये वास्तुकला के अंतर्गत आता है। ये आमतौर पे पत्थर, लकड़ी, कांच, धातु, रेत आदि विभिन्न प्रकार की सामग्रियों के मिश्रण से निर्मित किया जाता है। मतलब इसमें एक ही सामग्री यूज़ नहीं होती, एक बिल्डिंग को बनाने में जितनी ज़्यादा सामग्री यूज़ होती है सब इसमें की जाती है। इसमें इंजीनियरिंग और इंजीनियरिंग गणित का अध्ययन शामिल होता है जो निर्माण के दौरान विस्तृत और सटीक माप देता है। मतलब कि इंजीनियरिंग का यूज़ इसमें होता है कि कमरे कितने बाय कितने के होने चाहिए, किचन कैसा होना चाहिए, लेटरिन बाथरूम कैसा होना चाहिए, स्नानागार कैसा होना चाहिए, जैसे हड़प्पा में था, तो ये सब इसमें जाँच की जाती है। यह संरचना के बाहरी और आंतरिक दोनों हिस्सों में दिखाई देता है, मतलब कि इसे बाहर से भी आप जैसे यहाँ स्ट्रक्चर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ आपको दिखाई दे रहा है ये पूरा स्ट्रक्चर बाहर से, और इसके आप अंदर भी जाके पूरा इसे एंट्री करके इसे देख सकते हैं। तो इसे अंदर और बाहर दोनों से देखा जा सकता है, मूर्ति कला को सिर्फ बाहर से ही देखा जा सकता है। इसमें प्रोजेक्ट, संक्षिप्त डिज़ाइन, ड्राइंग, और कार्य कार्यान्वयन शामिल होता है। मतलब कि इसमें प्रोजेक्ट पहले बनाया जाता है, फिर उसकी डिज़ाइन कैसे की जाएगी, ड्राइंग से पहले पहले पूरा खाका खींचा जाता है पे, पेपर पेन पे। पहले भी ऐसे ही होता था और आज भी ऐसे ही होता है, बस उसका स्वरूप चेंज हो चुका है। नेक्स्ट इसमें यह एक इमारत के निर्माण में पत्थर, लकड़ी, कांच, पीतल, स्टील और अन्य धातु जैसे कई सामग्रियों से बना, जैसे कि हमने ऊपर ही बात की, बहुत ही सामग्रियों से निर्मित होता है। और इसमें आप एग्जाम्पल दे दीजिएगा लाल किला, ताजमहल, कुतुब मीनार और आप दे सकते हो यहाँ अक्षरधाम। बहुत सारे दक्षिण में चोल मंदिर जो हैं, चोल राजाओं के मंदिर हैं, उसके एग्जाम्पल आप दे सकते हो। बहुत इसमें एग्जाम्पल आप दे सकते हो। चलिए आगे बात करेंगे हम मेन जो हमारा टॉपिक है भारतीय वास्तुकला की। तो भारतीय जो वास्तुकला है वो प्राचीन हड़प्पा काल से लेके ब्रिटिश काल तक और उसके बाद स्वतंत्रता प्राप्ति के उपरांत भी भवन और मूर्तियों में परिलक्षित होती है। मतलब कि जिस अकॉर्डिंग जैसी जैसे कि आप कह सकते हैं कि गुप्त काल में अलग मूर्तियाँ बनाई जाती थी और मौर्य काल में अलग बनाई जाती थी, वहाँ के भवन उस समय अलग थे। फिर ब्रिटिश काल में अलग गौथिक शैली आ गई और दक्षिण भारत में भी नागर, बेसर और जो हमारी एक द्रविड़ शैली है वो सारी शैलियाँ थी। तो ये सब वास्तुकला और मूर्तिकला के निर्माण से ही संबंधित है। हम पूरे पे एक एक चीज़ पे यहाँ फोकस करेंगे और मंदिरों के बारे में भी यहाँ बात करेंगे कि कैसे कैसे बनाए गए थे। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग यहाँ बात करेंगे प्राचीन भारत की और प्राचीन भारत में हम देखेंगे कि हड़प्पा कला में कैसे वास्तुकला पाई जाती है, कैसे मूर्तियाँ थी और मूर्तियों के अंदर और भी जो चीज़ें हैं जैसे सिक्के पाए गए हैं, अभिलेख पाए गए हैं, ये सब इसके अंदर ही सम्मिलित होगा। तो ये सब हम हड़प्पा काल में का नेक्स्ट टॉपिक में, नेक्स्ट क्लास में हम लोग करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। होप आपको आज की वीडियो पसंद आई है। अगर आई है तो please like share and subscribe our channel और आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि मेरी वीडियोस कैसी लग रही है। आपके कमेंट से मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, मोटिवेशन मिलता है और बहुत सारे मेरे पास बहुत अच्छे अच्छे मेरी हेल्प करने तक को कमेंट आ रहे हैं, मुझे बहुत ही अच्छा लगता है इन सब चीज़ों को देखकर। तो thank you, thanks for watching success manch. Next class में हम लोग हड़प्पा काल करेंगे इसमें। Thank you for watching.